हाई, welcome to my channel, इस बीड़ी में solve करें question number 10 तो ध्यान समझेगा क्या कर रहा है question if 49,392 is equal to a to the power 4 that b squared that c cube find the values of a, b and c where a, b and c are different positive primes मतलब a, b, c जो है different positive primes है तो find करना है कि a, b, c की value क्या होगी, यदि यह equation ऐसा equation मतलब है तो, मतलब this much is equal to this much then a, b, c की value पता है और a, b, c क्या है, prime, primes है positive primes है, ठीक है, prime को मतलब क्या होता है, कि ऐसा number जो हूद से कटे या 1 से कटे, ठीक है, जीसे कि 2 हो गया, 3 हो गया, 5 हो गया, 7 हो गया, 8 हो गया, न, न, 8 नहीं होगा, ठीक है, और 11 हो गया, ऐसे इसको बोलते है primes, ठीक है, तो यहाँ पर a, b, c, primes है, तो solve करना है आपको बताना है a, b, c की value, तो है आसान, चलि solve करते हैं अब हमें पता करना है न, यह mysterious जो prime numbers दिया हुआ है, a, b, c, यह क्या है, कैसे find करेंगे, हम यहाँ इससे find कर पाएंगे, यह जो बड़ा number दिया हुआ है, इसको हम factorize कर देंगे, ठीक है, factorize कर देंगे, 49,392 4 है, 4 times हाया है, और 3 जो है, 2 times हाया है, और 7 जो है, 3 times हाया है, आप match कर सकते हैं आपर, कि a, b, c, कौन सा होगा आप यहाँ पर, यहीं पर ही answer बता सकते हैं, कि a बराबर 2 होगा, b बराबर 3 होगा, c बराबर 7 होगा but we will not do like this, हम लोग इसको factorize करके लिख देंगे actually, तो इतना बराबर लिख सकते हैं हम इस तरीके से 2 multiplied by 2, multiplied by 2, multiplied by, यहाँ हो जाएगा, 3 multiplied by 3, multiplied by, यहाँ पर कर लेंगे 7 से 7 multiplied by 7, multiplied by 7, is equal to a to the power 4, dot b to the power 2, dot c to the power 3 अब हम इसको power के formula लिख देंगे, तो 2 to the power 4 हो जाएगा, dot 3 to the power 2 हो जाएगा, dot 7 to the power 3, is equal to e to the power 4, dot b to the power 2, dot c to the power 3, अब करना क्या है, comparison करना है, ठीक है, uncomparing, uncomparing, we get a is equal to 2, क्यों compare करने पर हम यहाँ पास सकते हैं, क्योंकि देखिए, आपर, power यदि equal है, तो base भी equal होना चाहिए, यहाँ प्रतिके 2 और 2 बराबर है, तो base भी बराबर होना चाहिए, और इसका भी power जो है, देखिए, बराबर है, equal है, तो base भी बराबर होना चाहिए, that's it, a is equal to 2 होगा, d is equal to 3 होगा, and c is equal to 7 होगा, तो यह हमारे हो गए, ABC के values, तो hope कि आपको समझ में आ गया होगा, यदि कोई को doubt यहाँ पर है, तो बिल्कुल आप comment box में लिख सकते हैं, और यदि आप नए subscriber हैं, मतलब आपने subscribe अभी दिक नहीं किया है, तो बिल्कुल आप subscribe कर सकते हैं, thank you so much for watching